देश भर में श्रद्धालुओं की आस्था का केंद्र त्रिकूट पर्वत पर विराजी माता शारदा की नगरी मैहर बदहाली का शिकार है। मिनी स्मार्ट सिटी बनाने के सरकारी ऐलानों के बीच मैहर की बदहाली का आलम यह है कि बारिश में रेलवे स्टेशन कैंपस भी पानी पानी हो गया है। बुधवार की शाम हुई बारिश में मिनी स्मार्ट सिटी मैहर में नगर पालिका और रेलवे प्रशासन की व्यवस्थाओं की पोल खोलकर रख दी। मैहर रेलवे स्टेशन परिसर में पानी भर गया। देवी दर्शन के लिए मैहर आने जाने वाले दर्शनार्थियों और ट्रेन से रोजाना सफर करने वाले जूते चप्पल हाथ में उठाकर पानी में घुसकर प्लेटफॉर्म तक जाने को मजबूर हो गए। जिनके पास सामान था उन्हें और भी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। स्थानीय लोगों ने बताया कि स्टेशन कैंपस में पानी निकलने का व्यवस्थित इंतजाम न होने से यह हाल हुआ है। लोगों में इस बात को लेकर चिंता है कि अभी जब औसत से कम वर्षा में यह हाल है तो आने वाले दिनों में क्या स्थिति होगी। मैहर में दर्शनार्थियों का आवागमन यहाँ के लोगों के रोजगार का बड़ा जरिया है। बदहाल व्यवस्था से उनकी आमदनी पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। आपको बता दें कि मैहर को मिनी स्मार्ट सिटी के तौर पर विकसित करने का ऐलान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किया था। वहां इसी घोषणा को ध्यान में रखकर कई प्रोजेक्ट्स पर काम भी चल रहे हैं। Bureau report, Virat 24 news.